हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investingwithhardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IT sector के शेयर इन्फोसिस की और आज के दिन में क्या कुछ अपडेट है, क्योंकि मार्केट के अंदर भारी भरकम गिरावट देखने को मिली है, फिर भी इन्फोसिस में भी करेक्शन आज के दिन में देखने को मिली। और ऐसे में एक लॉन्ग टर्म स्टॉक के हिसाब से अगर इन्फोसिस को हम देखें तो क्या यहाँ पे जो एक साल की ऑलरेडी करेक्शन स्टॉक में है उसके बावजूद स्टॉक को सही लेवल कौन सा रहेगा बाई करने के लिए, या फिर आप ऑलरेडी बाई करके रखे हुए हैं तो किन लेवल्स पे आपको शॉर्ट टर्म एंट्री और ले सकते हैं या फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से एंट्री ले सकते हैं, और क्या कुछ टेक्निकल चार्ट कहता है, क्या कुछ अपडेट है, बात करेंगे इस वीडियो में। और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इन्फोसिस को अगर आज देखेंगे आप, ऑलमोस्ट कोई बड़ी गिरावट नहीं कहूंगा मैं, हालांकि जो गैप डाउन ओपनिंग हुई आज के दिन में उसकी वजह से उम्मीद थी कि स्टॉक तीन से चार परसेंट तक की गिरावट दिखा सकता है, क्योंकि अमेरिकन बाजार में जो गिरावट है इस टाइम उसकी वजह से इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर आज एक बड़ी गिरावट देखने को मिली है। लेकिन जो एक गैप डाउन ओपनिंग हुई थी ऑलमोस्ट चौदह सौ साठ रुपये के आसपास, उसमें कंटिन्यूसली रिकवरी दिखाते हुए प्रीवियस क्लोजिंग जहाँ चौदह सौ अस्सी रुपये पे थी, वही चौदह सौ तिहत्तर रुपये के आसपास जाके स्टॉक ने आज अपनी क्लोजिंग ऑलमोस्ट साढ़े छः रुपये की गिरावट के साथ दिखाई है। IT sector का अगर आप एनालिसिस करेंगे उसमें विप्रो लगा लीजिए, एल एन टी लगा लीजिए, कुछ कोई भी स्टॉक IT sector का जो भी है, एच सी एल है, एसेंच्योर है, तो ऐसे में IT sector की कंपनीज का जो रिवेन्यू है वो समझिए पहले आप क्या फंडा है इस टाइम IT sector की कंपनीज के साथ में क्या हो रहा है कि जो IT companies का जो रिवेन्यू जनरेशन है वो होता है सारा का सारा यूएस कम यूएस से। मोस्टली जो रिवेन्यू आता है IT companies का वो यूएस से जनरेट होता है। और ऐसे में अमेरिकन बाजार में अभी तक गिरावट लगातार आप लोग देख पा रहे हैं। और ऐसे में अगर आप इस कंपनी का एक साल का चार्ट देखेंगे तो ये देखिए, ये स्टॉक जो है ऑलमोस्ट नाइनटीन परसेंट की करेक्शन में इस टाइम है, जहां पे स्टॉक ऑलमोस्ट अपने पीक पे था, उन्नीस सौ रुपये के आसपास था। वहां से स्टॉक में पिछले साल जो भारी भरकम गिरावट हुई रसिया और यूक्रेन के वॉर की वजह से, वो अभी तक उसी रेंज में ये स्टॉक कॉन्सेंट्रेट कर रहा है। और इस लेवल को दोबारा से रिटेस्ट करने के लिए स्टॉक हमें उसी लेवल पे दोबारा से आता हुआ देखने को मिल जाता है। बात करें आप इस कंपनी के पाँच साल की, तो सीजीआर अगर काउंट करेंगे आप तो ऑलमोस्ट एक सौ इक्यावन परसेंट की, क्योंकि एक साल में जहां चौदह परसेंट की गिरावट है तो चार साल के अगर रिटर्न्स देखें मोटे मोटे तौर पे तो चालीस परसेंट के हिसाब से ईयरली रिटर्न्स जो हैं इन्फोसिस ने अभी तक भी इन्वेस्टर्स को बरकरार बना के रखे हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ऊपरी लेवल जो था, यानी कि जो दो हज़ार रुपये के आसपास का जो लेवल है, ये वाला लेवल है, उससे स्टॉक ऑलमोस्ट बीस परसेंट से ऊपर की करेक्शन में इस टाइम है। और इस लेवल को रिटेस्ट करने के लिए स्टॉक दोबारा से हमें नीचे आता हुआ देखने को मिल सकता है। बात करेंगे इस कंपनी के मैक्सिमम रिटर्न्स की, तो बारह हज़ार छः सौ सत्रह परसेंट के रिटर्न्स जो कि काफ़ी कमाल के बना के दिए हैं इन्फोसिस ने। एक IT sector की काफ़ी अच्छी कंपनी है जो कि सेकंड नंबर पे हमें इंडिया के अंदर देखने को मिल जाती है और रिटर्न्स भी काफ़ी कमाल के इन्फोसिस ने शॉर्ट टर्म में कह लीजिए और लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टर्स को बना के दिए हैं।
अमेरिकन बाजार में देखिए जितनी गिरावट चल रही है उसकी वजह से कहीं ना कहीं इंडियन स्टॉक मार्केट के एनएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज दोनों में ही गिरावट है। तो आप समझ सकते हैं कि all Asian indices were also trading in the red on Friday morning as investors await the closely watched February non farm payrolls report from the US that could further determine the direction of the Federal Reserve rate hike ahead. तो कहीं ना कहीं फेडरल रिजर्व रेट्स जो हैं वो दोबारा से हाइक हो सकते हैं और जिसकी वजह से फ्राइडे मॉर्निंग आज के दिन में सारे के सारे एशियन इंडेक्सेस जो हैं वो हमें रेड ही देखने को मिले और जिसकी वजह से मार्केट के अंदर आज भारी भरकम गिरावट देखने को मिल चुकी है। आज का अगर वॉल्यूम देखेंगे आप तो इस स्टॉक का ऑलमोस्ट जो वॉल्यूम रहा है ऑलमोस्ट 37 लाख के आसपास का इन्फोसिस का आज के दिन का वॉल्यूम रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि सेलिंग और बाइंग दोनों चली जरूर हैं आज के दिन में, हालाँकि सेलिंग थोड़ी सी ज़्यादा आज के दिन में हमें इन्फोसिस के अंदर देखने को मिल चुकी है। अब बात कर लेते हैं टेक्निकल चार्ट की। ये सपोर्ट लेवल और ये सपोर्ट लेवल चौदह सौ साठ रुपये के आसपास का, तो इस लेवल को रिटेस्ट ये जरूर करने आएगा और उसी रेंज पे अभी चौदह सौ तिहत्तर रुपये पे है, तो चौदह सौ साठ रुपये के आसपास ये स्टॉक हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं अगर ये सपोर्ट लेवल ब्रेक होता है तो, ये सपोर्ट लेवल अगर ब्रेक होता तो स्टॉक सीधा इस रेंज में आएगा, सीधा चौदह सौ साढ़े तेरह सौ रुपये की रेंज में। हालाँकि चांसेस कम है कि इस सपोर्ट पे आके स्टॉक जो है सपोर्ट ले, हालाँकि यहीं से एक रिकवरी देखने को मिल सकती है और अभी पेशेंसली होल्ड करें क्योंकि मार्केट के अंदर जो नेगेटिविटी है उसकी वजह से स्टॉक्स के अंदर भी गिरावट देखने को मिल रही है। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं और अगर आप इजीली 10 से बारह हज़ार फ्री कॉल्स के जरिए स्मॉल इन्वेस्टमेंट करके कमाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिस पे आपको डेली एक से दो डेमो कॉल्स मिलती हैं, जिससे आप इजीली महीने का 10 से बारह हज़ार जनरेट कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। क्वार्टरली रिजल्ट्स देखिए आप, सेल्स देखिए ऑलमोस्ट अड़तीस हज़ार करोड़ की थी और नौ हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ का, जो कि अभी तक क्वार्टरली बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे अगर देखें तो क्वार्टरली जो रिटर्न्स थे उनमें इतना प्रॉफिट कंपनी ने अभी तक जनरेट नहीं किया। तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले थे क्वार्टर थ्री के अंदर। और बात करें अगर प्रमोटर स्टेक्स की तो प्रमोटर्स के पास पंद्रह परसेंट स्टेक है, एफ I के पास छत्तीस परसेंट स्टेक है, डी I के पास बत्तीस परसेंट है। यहाँ पे देखिए आप एक चीज़, 2020 में तीस परसेंट स्टेक था, फिर यहाँ पे ऑलमोस्ट इकतीस परसेंट आ चुका था और उसके बाद स्टॉक में एकदम से ऑलमोस्ट एफ I ने काफ़ी अच्छा उछाल दिखाया और गवर्नमेंट के पास भी पॉइंट वन नाइन है और पब्लिक के पास साढ़े पंद्रह परसेंट स्टेक है। तो आप समझ सकते हैं कि स्टॉक काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग टर्म में काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स इन्फोसिस बना के दे सकता है और होल्ड किया है तो ज़रूर होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म तक काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स इन्फोसिस आप लोगों को बना के दे सकता है।